Hi everyone, welcome back to smart study channel. So guys, आज हम डिस्कस करेंगे MHI-2 जो आपका MA IGNOU का फ़र्स्ट ईयर का कोर्स है मॉडर्न वर्ल्ड, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है, जो आपके अभी अपकमिंग एग्ज़ाम्स हैं, ठीक है, दिसंबर में आपके एग्ज़ाम्स आ रहे हैं, तो ये टॉपिक जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फॉर स्टूडेंट्स जिनके पास MHI-2 course है, ठीक है। डायरेक्ट आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन मिल सकता है और टॉपिक है वेलफेयर स्टेट का, ठीक है। व्हाट इज़ वेलफेयर स्टेट, क्या इसके करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, किस तरह से ये वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट जो है वो इवॉल्व हुआ, ठीक है, क्या नीड थी, तो वो सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ज़रूर जो है आप रिवाइज़ करें, ठीक है, अपने एग्ज़ाम से पहले। तो चलिए जल्दी से अभी स्टार्ट करते हैं ये topic, short note on welfare state, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, पहले तो हमें समझना होगा कि वेलफेयर स्टेट की अगर हम बात करते हैं तो व्हाट इज़ वेलफेयर स्टेट, ठीक है, वेलफेयर स्टेट के क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। तो अगर हम वेलफेयर स्टेट, स्टेट माने जैसे हम बोलते हैं हमारी स्टेट है, हमारी गवर्नमेंट है, राइट, ठीक है। तो वेलफेयर स्टेट क्या कि जो स्टेट, जो गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है to take care of its citizens, ठीक है, सिटीजन्स के वेलफेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है कि हाँ जो सिटीजन्स हैं, ठीक है, उ-, उनकी तरफ हम, मेरी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है to take care of my citizens. For example अगर हम इंडिया में बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पे सरकार जो है अपने सिटीजन्स के लिए अलग-अलग जो है, अ, पॉलिसीज़ बनाती है, राइट। कोई भी गवर्नमेंट हो, ठीक है, हम पॉलिटिकल पार्टी पे नहीं जाएंगे, कोई भी गवर्नमेंट हो वो हमेशा स्टेप्स लेती है for the social welfare of people, right, ठीक है, अलग-अलग सेक्शंस के लिए, वुमेन के लिए, ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे अ, लेबर क्लास के लिए, ओल्ड जो क्ला-, अ, ओल्ड एज के लिए, ठीक है, अलग-अलग सेक्शंस के वेलफेयर के लिए जब आप काम करते हैं, स्टेट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझती है कि हाँ मेरे को जो है अपने, अ, सिटीजन्स का वेलफेयर करना है, ठीक है, उसके लिए स्टेप्स लेती है, that is the welfare state, ठीक है। ये एक इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक होता है वेलफेयर स्टेट का, जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी मानती है to take care of its, uh, to take care of welfare of its citizens, ठीक है। तो ये आपको की पॉइंट लिखना है कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स में, ठीक है। तो ये क्या है, स्टेट जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है कि हाँ मेरे को जो मेरे सिटीजन्स हैं, ठीक है, उनका वेलफेयर होना चाहिए, मेरे को जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ जो हैं, अ, इस तरह से अडॉप्ट करनी है, मेरे को सोल-, सोशल पॉलिसीज़ इस तरह से अडॉप्ट करनी है कि सब जो मेरे सिटीजन्स हैं उनका वेलबींग हो, ठीक है, उनकी प्रोग्रेस जो है वो इंश्योर्ड हो, ठीक है। तो इस तरह जो है वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट रहता है and that is a modern concept, ठीक है, ये मॉडर्न कॉन्सेप्ट है। मॉडर्न जैसे हम बोलते हैं कि एनलाइटनमेंट का ईरा आया, रेनेसां का ईरा आया, राइट, उसके बाद हम बोलते हैं एक मॉडर्न एज स्टार्ट हो गई, ठीक है। तो ये मॉडर्न एज का कॉन्सेप्ट है वेलफेयर स्टेट का, ठीक है। अब देखिए प्री मॉडर्न स्टेट में अगर बात करें मिडीवल टाइम्स पे, तब हम देखें तो पहले क्या होता था कि अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, इन जनरल कोई बीमार है, ठीक है, और कोई या डिज़ास्टर वगैरह कोई प्रॉब्लम्स हो गई, ठीक है, कहीं ड्राउट आ गया या कुछ ऐसे इस तरह की प्रॉब्लम हो गई है ना, इलनेस वगैरह हो गई या फिर किसी को गरीबी वगैरह है, तो ये कंसीडर किया जाता था उस टाइम पे कि इस केस में, इस सिचुएशन में जो लोग हैं they should go to religion, ठीक है, कोई भी रिलीजियस लीडर है उनकी तरफ जाएँगे, चर्च की तरफ जाएँगे, ठीक है, और उनको जो है चैरिटी के लिए होगा कि मतलब हाँ हमें जो है हेल्प कीजिए, ठीक है, या फिर कोई अपने फैमिली मेम्बर से जो है एक रिक्वेस्ट करेंगे कि हाँ हमें ये प्रॉब्लम है, हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व कीजिए, राइट, ठीक है, इस तरह से था। कोई ऐसा प्री मॉडर्न वर्ल्ड में एक प्रॉपर कॉन्सेप्ट नहीं था कि हाँ स्टेट जो है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी to take care of its citizens, ठीक है, अगर कोई प्रॉब्लम्स हो जाती है स्टेट उसकी टेक केयर करेगी, इस तरह से कोई ऐसा कानून नहीं बने हुए थे, ठीक है, प्री मॉडर्न वर्ल्ड में। जनरली क्या होता था, लोगों को कोई प्रॉब्लम होती थी, कोई उनको पैसे का इशू हो गया, कुछ इलनेस हो गया, इन that case, ठीक है, they go to religious leaders, church वगैरह के पास जाते थे, ठीक है, या फिर जो है फैमिली के पास, आसपास जो हम बोलते हैं किन रिलेशनशिप में लोग होते थे उनसे बात करते थे, ठीक है। बट उसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ, when we talk about modern world, अब हम यहाँ पे देखेंगे कि मॉडर्न वर्ल्ड में ऐसा क्या चेंज आया जिससे ये वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट इवॉल्व हुआ, ठीक है। तो now we are moving from pre modern to modern world, ठीक है। मॉडर्न वर्ल्ड में क्या हुआ, धीरे धीरे वी नो यहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन होने लगी। पहले if we talk about medieval times, ठीक है, मिडीवल टाइम्स में फार्मिंग, एग्रीकल्चर जो था that was important, right, agricultural societies होती थी। बट मॉडर्न में क्या चेंज हुआ, यहाँ पे इंडस्ट्रियल सोसाइटीज़ बनने लगी, राइट, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन होता है, इंडस्ट्रीज आती हैं, जिससे हमारी सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हुए and that led to development of welfare state, okay. क्या चेंजेस हुए, अब देखिए क्या होता है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, right, people move to urban areas, ठीक है, उनको काम वाम के लिए अर्बन एरियाज में मूव होने लगे अपने घर बार छोड़ के, राइट। फिर धीरे धीरे हम देखते हैं कि इंडस्ट्रियलाइजेशन का पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है, डेवलपमेंट होती है, but on the other side negative impact भी बहुत होता है। लोग जो हैं जब सिटीज़ में मूव होने लगे, अर्बन्स में, अर्बन एरियाज़ में, तो अर्बन एरिया में क्राउडेड जो है क्राउडेड होने लगे, ठीक है, वहाँ पे जो है हेल्थ की, हाइजीन की प्रॉब्लम्स होने लगी, ठीक है, सैनिटरी कंडीशंस अच्छी नहीं थी। फिर धीरे जो धीरे धीरे जो वर्कर्स थे, ठीक है, इन इंडस्ट्रीज़, उनका भी एक्सप्लॉयटेशन होने लगा, राइट। तो सोसाइटी पे नेगेटिव इम्पैक्ट भी हुआ, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग जो हैं उनको प्रॉब्लम्स आने लगी, ठीक है। दे वर लाइक, अगर आप लेबर क्लास की देखेंगे, बात करेंगे in the industries, they were literally like living at the subsistence levels, ठीक है, उनका गुजारा मुश्किल से होने लगा क्योंकि उनको बहुत कई बार एक्सप्लॉइट भी किया जाता था।
<coughs> Sorry by the capitalist class, ठीक है। कैपिटलिस्ट क्लास क्या था कि अपने प्रॉफिट्स के लिए, ठीक है, वर्कर्स को लॉन्ग वर्किंग आवर्स के लिए उन्होंने काम करना, उनको वेजेस नहीं देने, राइट, ज़्यादा कम लो वेजेस पे उनसे काम करवाना, ये सारी चीज़ें रहती थी। तो इससे नेगेटिव कंडीशंस क्रिएट हुई सोसाइटी में, ठीक है, जो लेबर क्लास थी उन पे काफ़ी इम्पेक्ट पड़ा, ठीक है, सिटीज़ में क्राउड वगैरह ज़्यादा होने लगा, वहाँ पे कोई प्रॉपर जो है लिविंग कंडीशंस नहीं थी। तो इन सब चीज़ों से अभी यहाँ पे ये सोशल प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही थी and now state came forward, ठीक है, स्टेट आया पिक्चर में कि अब ये सारी चीज़ें हमें खुद देखनी पड़ेंगी, हमें खुद हैंडल करनी पड़ेंगी, otherwise there will be there will be social unrest, लोग जो है मे बी रिवॉल्ट करने लगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो स्टेट आगे आया, ठीक है, to take care of its citizens, क्या हुआ, दो यहाँ पे रीजंस थे। एक तो ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न था कि हाँ ह्यूमैनिटी के बेसिस पे बहुत सारी जो पॉपुलेशन है, अब ऐसा नहीं था कि इक्का दुक्का बंदा जो है उसको कोई प्रॉब्लम हो रही थी, इलनेस हो गई या इंडिविजुअल कोई ऐसी प्रॉब्लम हो गई, राइट, ठीक है। अब ये क्या हो गया, सोशल प्रॉब्लम्स बनने लगी, बहुत सारी पॉपुलेशन इम्पैक्ट होने लगी, ठीक है, अर्बन एरियाज में लेबर क्लास इम्पैक्ट होने लगी, राइट, ठीक है। तो अभी ये हो गया, एक तो ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न आया, स्टेट ने सोचा कि मेरे जो लोग हैं उनको इतनी प्रॉब्लम्स हो रही है, राइट। सेकेंड थिंग इज यहाँ पे fear of social unrest was there. State को जब ये लगा कि इतने सारे लोग अभी इम्पैक्ट हो रहे हैं नेगेटिवली, उनकी जो है हालत ख़राब हो रही है, अगर मैंने अभी स्टेप्स नहीं लिए then there would be social unrest, लोग रिवॉल्ट करने लग जाएँगे, हमें, ठीक है, हमें हमारा रूल जो है वो खतरे में चला जाएगा, ठीक है। तो ये दो चीज़ आपको रखनी होगी। पहले जब स्टेट भी पावर में आई थी, स्टेट का कॉन्सेप्ट अगर आप देखेंगे, स्टेट का भी यही बात थी कि हाँ उस टाइम पे डिसऑर्डर होने लगा सोसाइटी में, उस डिसऑर्डर को मेंटेन करने के लिए स्टेट का कॉन्सेप्ट इवॉल्व हुआ। अब जब वेलफेयर स्टेट की बात है तो यहाँ पे भी अभी प्रॉब्लम्स होने लगी सोसाइटी में, उनको टैकल करने के लिए, उनको मैनेज करने के लिए वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट आया। तो स्टेट ने अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि हाँ नाउ जो हम लोग जो हैं, जो हमारे लीडर्स हैं, ठीक है, उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि हाँ हम लोग जो हैं अभी टेक केयर करेंगे of its, of our citizens, ठीक है। तो स्टेट के जो भी लीडर्स थे उन्होंने ये responsibility Lee and for they started taking steps from different aspects, ठीक है। उन्होंने सोशल जो है स्टेप्स लेने स्टार्ट किए, ठीक है, उन्होंने इकोनॉमिक मेजर्स लेनी स्टार्ट की, ठीक है। They started working for the welfare of labour class, ठीक है। फिर जो चिल्ड्रन थे उनको प्रॉपर की एजुकेशन मिले। अब आप देखेंगे इंडिया में भी हर एक सेक्शन के लिए गवर्नमेंट काम करती है, अलग से स्टेप्स लेती है, स्पेशल स्टेप्स, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल वुमेन के लिए, चिल्ड्रन के लिए, अब चिल्ड्रन राइट टू एजुकेशन का हमारा एक्ट है, ठीक है, कि हाँ प्राइमरी एजुकेशन वगैरह का टेक केयर करना, ठीक है। इसी तरह जो एल्डरली लोग हैं उनके लिए स्टेप्स लिए गए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हुई यहाँ पे। अब जैसे हम इंडस्ट्रियलाइजेशन का नेगेटिव इम्पैक्ट बोलते हैं कि वहाँ पे लेबरर्स जो थे, वर्किंग क्लास जो थी, उसको एक्सप्लॉइट किया जाता था, उनको जो है वेजेस प्रॉपर नहीं दिए जाते थे, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेट ने स्टेप्स लेने स्टार्ट किए, उनके जो है मिनिमम वेजेस सेट किए कि इतना इनकी सैलरी मिनिमम इतनी तो रहेगी रहेगी, ठीक है। अगर उनको कोई इंडस्ट्रीज़ में, हैजार्डियस इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं, कोई वहाँ पे उनको जो है लाइफ थ्रेटनिंग कुछ गड़बड़ हो गई है ना, कुछ हेल्थ कंसर्न हो गया, तो प्रॉपर जो है पब्लिक हेल्थ सिस्टम होने चाहिए, ठीक है। उस तरह की जो है स्टेप्स लिए गए, ओल्ड एज पेंशन्स मिलनी चाहिए, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या हो रहा था, अर्बन एरियाज में क्राउडेड जो है, क्राउड ज़्यादा बढ़ रहा था, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट भी होने लगी, लोग ज़्यादा होने लगे, उतनी जो है एम्प्लॉयमेंट नहीं थी। तो स्टेट ने responsibility Lee to take care of employment of employment of its citizens, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे भी आप देखेंगे मनरेगा लॉन्च हुआ था स्कीम, ठीक है। तो ये सारे वेलफेयर स्टेट के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं एंड वी हैव डिस्कस कि क्या नीड हुई थी जिस वजह से वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट जो है डेवलप हुआ, ठीक है। तो अब ये हो गया था कि it was not during disasters only, कि हाँ कोई अगर ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो रही है, डिजास्टर हो रहा है या कोई इलनेस फैल रही है, उस टाइम ही कुछ स्पेशल मेजर्स ली जाएंगी। It was not like that. अभी ये जनरल हो गया था कि स्टेट ने इन जनरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली थी that it would work for improving living conditions, ठीक है, कि जो लिविंग कंडीशंस है लोगों की उनको इम्प्रूव करेंगे, ठीक है। जो कई जो सेक्शंस हैं सबॉर्डिनेट हो रहे हैं, for example if we talk about industrialised society, तो एक कैपिटलिस्ट क्लास थी, वर्किंग क्लास थी, कहीं ना कहीं वर्किंग क्लास जो थी it was getting subordinated, right. तो यहाँ पे स्टेट ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि वो अपने सबॉर्डिनेटेड सेक्शंस हैं उनके लिए वर्क करेंगे, ठीक है, उनकी एक्सप्लॉयटेशन को रिड्यूस करेंगे, उनका पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन इंक्रीज करेंगे, ठीक है। जो ये डिफरेंसेस, इकोनॉमिक सोशल डिफरेंसेस जो बढ़ रहे हैं बिटवीन डिफरेंट क्लासेस, राइट, उनको रिड्यूस करेंगे, ठीक है। फॉर that अलग अलग इकोनॉमिक मेजर्स भी ली गई, जैसे टैक्सेशन का सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ, ठीक है, टैक्सेशन का प्रॉपर कि हाँ जो ज़्यादा कमा रहा है वो ज़्यादा टैक्स पे करे, ठीक है, इस तरह से। तो ये बेसिकली वही था, ये सारे जो स्टेप्स हैं स्टेट ने लिए एंड वेलफेयर स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है वो डेवलप हुआ, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ये हो गया कि हाँ स्टेट जो है वो टेक केयर करेगी फ्रॉम इट्स, टेक केयर करेगी अपने सिटीजन्स की फ्रॉम क्रैडल टू ग्रेव, मतलब जब उसका बर्थ होएगा टिल एंड तक, ठीक है, स्टेट टेक केयर करेगी। फॉर एग्जांपल अभी जैसे बच्चों के लिए स्टेट स्टेप्स लेती है, राइट, फिर बच्चे बड़े हो गए हैं उसके बाद उनकी एजुकेशन का लेते हैं, बाद में एम्प्लॉयमेंट का भी टेक केयर करते हैं, राइट, ठीक है, इस तरह की स्कीम्स चलाई जाती है। फिर एल्डरली जो लोग होते हैं, बुजुर्ग लोग होते हैं, उनके लिए भी कुछ स्टेप्स लिए जाते हैं। तो यहाँ पे ये वेलफेयर स्टेट का ही कॉन्सेप्ट है जिसमें स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है अपने सिटीजन्स के लिए वर्क करने की, ठीक है, वो भी इकोनॉमिकली, सोशली, अलग अलग एस्पेक्ट से, ठीक है।
अब ये कॉन्सेप्ट डेवलप हो गया मॉडर्न पीरियड में, ठीक है। हम बोलते हैं ये जो वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट है ये डेवलप हुआ in the modern times, but इसकी जो ये डेवलपमेंट थी दैट वाज नॉट यूनिफॉर्म, ठीक है। आपको ये माइंड में रखना है, ऐसा नहीं था कि पूरे वर्ल्ड में हर एक कंट्री में ऐसे जो है एक, मतलब ये, अ, कॉन्सेप्ट डेवलप हो गया, ठीक है, और मतलब एक ही टाइम पे हो गया, इस तरह से नहीं था, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर हम जापान की बात करें, ठीक है, जापान जो है दो, अगर उस टाइम पे हम देखें वेस्टर्न कंट्रीज़ की डोमिनेंस थी, ठीक है, तो बट फिर भी जापान जो है, जापान ने काफ़ी जो है इस पे वेलफेयर स्टेट डेवलप करने पे काम किया, ठीक है। वहाँ पे जो है, अ, under the, even under the western dominance, ठीक है, उन्होंने जो है, अ, स्टेप्स लिए टू डेवलप वेलफेयर स्टेट, ठीक है, वेलफेयर सिस्टम क्रिएट करने का। But on the other side अगर हम यूरोपियन कंट्रीज़ देखें, ठीक है, या फिर यूएस की बात करें, कहीं ना कहीं ये लोग हेजिटेंट भी थे to create a welfare state, क्योंकि वेलफेयर स्टेट में अगर आप लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हो लोगों का वेलफेयर करने को, तो ऑब्वियस ही बात है जो स्टेट का फाइनेंशियल सिस्टम है उस पर बर्डन तो क्रिएट होगा, राइट। अब जैसे इंडिया में अगर हम देखते हैं गवर्नमेंट इतनी इतनी स्कीम्स लॉन्च करती हैं, पैसा कौन देता है, सेंटर देता है, या मतलब पूरा देगा या किसी रेशियो में देगा, राइट। तो वो, अ, फाइनेंशियल एक बर्डन क्रिएट होता है। तो इसीलिए स्टार्टिंग में ये देखा गया कि जो यूरोपियन कंट्रीज थे या फिर if you, you talk about US, कहीं ना कहीं वो हेजिटेंट थे to create the welfare state, ठीक है। बट जापान ने ऑन द अदर साइड, ठीक है, उन्होंने बहुत एक्टिवली जो है पार्टिसिपेट किया, ठीक है। तो इस तरह से ये जो प-, पैटर्न है, ठीक है, अगर आप देखेंगे जिस तरह से वेलफेयर स्टेट का डेवलपमेंट हुआ, इट वॉज नॉट यूनिफॉर्म, ठीक है। तो ये सारा हमने डिस्कस किया वेलफेयर स्टेट का concept, guys very, it is very important, ठीक है। MHI-2 के अकॉर्डिंग मैं बात करूं तो इसको आप ज़रूर जो है अपना रिवाइज करना टॉपिक को। अगर अभी इसमें कोई आपको डाउट है आप कमेंट सेक्शन में भी मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। प्लस अभी देखिए एक महीना बचा है आपके एग्जाम्स को, रेगुलर बेसिस पे आपकी वीडियोस अभी अपलोड होंगी, ठीक है। तो आप जो है चैनल को अभी रेगुलरली वॉच कीजिए, सब्सक्राइब करके इसको बेल नोटिस, बेल जो नोटिफिकेशन है उसको आप ऑन कर लीजिए, क्योंकि आपको फिर अपडेट्स मिलती रहेंगी। कई बार क्या होता है, मैं जनरली ग्रुप पे अपलोड कर देती हूँ, जो हमारे टेलीग्राम का व्हाट्सएप का ग्रुप है उधर अपलोड कर देती हूँ, बट कई बार मिस हो जाता है। तो अगर आपने बेल नोटिफिकेशन ऑन करा होगा आपको अपडेट आ जाएगा कौन सी वीडियो जो है आपकी अपलोड हुई है, ठीक है। तो आप जो है बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, एक चीज़। दूसरी चीज़ आप जो है ग्रुप्स को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। जो भी अपडेट्स होते हैं मैं वहाँ पे मोस्टली डाल देती हूँ, ठीक है। प्लस अगर नोट्स की बात है नोट्स जो अवेलेबल होंगे मैं ग्रुप पे अपलोड कर दूंगी, ठीक है। आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके कांटेक्ट कर सकते हैं, टेलीग्राम पे कर सकते हैं, ठीक है। बट प्लीज़ कॉल्स वगैरह नहीं, मतलब कई बार कॉल्स वगैरह नहीं हो पाती हैं जो है अटेंड, ठीक है। तो आप कॉल्स मत कीजिए, मैसेजेस पे मैं आपको रिप्लाई करूँगी। एंड अभी रेगुलरली आपकी जो है वीडियोज़ अपलोड होंगी। एक महीना रह गया, मैं भी आपकी जो है बिल्कुल आपको सपोर्ट करूंगी, जितना मेरा बेस्ट होगा मैं आपको मटेरियल प्रोवाइड करूंगी। और आप लोग भी बहुत मेहनत कीजिए, ठीक है। अभी टाइम है, पहले पढ़ाई हुई नहीं हुई it's okay, अभी आपके पास टाइम है। जिस तरह से जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स मैं अपलोड कर रही हूँ वो आप अच्छे से पढ़ते जाइए, ठीक है। आपका पेपर गारंटी अच्छा निकलेगा, ओके। तो चलिए इसी के साथ आज का लेक्चर एंड करते हैं, मिलते हैं कल। टिल then अच्छे से पढ़ाई कीजिए, बाय बाय।